हलो एब्रिवन सबको नमस्ते जुहार फ्रेंड्स तो चलिए आज के इस विडियो में हम लोग जानते हैं चायना किस वाज़े से थोड़ा न्यूज में है एक टाइप का हम लोग करेंटे फिर के कुछ कुछ बोजिशन डिस्कुसन करेंगे और यहां पर हम लोग देखेंगे चायना कौन कौन से कारण के लिए अभी रिसेंटली न्यूज में है और मेरा नाम है सागत चलिए शूरू करते हैं आज के इस विडियो में तो जैसे आप यहां देख रहे हैं पहले हम लोग थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं धीरे-धीरे में बहुत कुछ एड़ करते जा जो की एक कंट्री है इस्ट एसिया में तो इस्ट एसिया में रहने वाला एक कंट्री है चायना और इसको ऑफिस्याली क्या बोलते हैं पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चायना पी आर सी बोलते हैं पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चायना बोलते हैं और यह दुनिया का सेकेंड टॉप कर गया है मतलब population में हम लोग फहले बढ़ गए है यानि फहले नंबर में आ गया है तो चायना अभी दूसरे नंबर में है ओके तो यह चायना क्या करता है five time zones तो equivalent of China spans the equivalent of five time zones and border 14 14 countries by land तो क्या करता है यह जो अपना equivalent five time zone के equivalent यह अपना विस्तार करता है और उसका border क्या करता है border 14 country by land मतलब यह 14 जो country है उसको अपना border expand करता है यानि border touch करता है ऐसे बोल सकते है borders 14 countries by land tie with Russia having the most of any country in the world तो जैसे ज्यादा तर क्या करता है यह रूसिया के साथ वो अपना border share करता है और इसका capital है वेजिंग और जैसे official language है मंदरिन तो चायना का capital क्या है वेजिंग और official language है मंदरिन और president यहां के है जी जींपिंग प्रिसिटिन कौन है चायना के जी जींपिंग तो आगे बढ़ते हैं क्या क्या है जैसे अभी चायना इसले न्यूज में था क्योंकि जो world का first offshore wind turbine था वो क्या क्या गया है वो अभी न्यूज में था तो क्या है देख लेते हैं तो वर्ल फरस्ट offshore wind turbine with power generation capacity 16 मेगवाट हैज बिकम operational इन इस्टिस्या फुजियान offshore wind turbine फिल्ड तो रिसेंटली क्या क्या है चायना ने अपना जो पहला मतलब पहला offshore wind turbine जो की 16 मेगवाट का है वो operational कर दिया और ये कहां पर क्या है फिल्ड जो offshore है मतलब चायना का एक जगा है फिजियन उस फिजियन आफसर में ये मतलब दुनिया का पहला आफसर वेंड टर्वाइन पावर जेनरेशन के मतलब वो क्या कर दिया है स्टार्ट कर दिया है मतलब टर्वाइन स्टार्ट कर दिया है और यहाँ पर क्या है यह ब्रिक्त्रो इन डीप सी विन टर्वाइन मैनुफेक्शिरिंग डैट है इस वाल लीडिंग लेवल तो इसके वज़े से यानि यह फॉस्ट ऑफसोर विन टर्वाइन मतलब होम कंट्री को छोड़कर जो बाहर के चीज़े है उसे हम लोग बोलते है और हम बोल सकते है और नेक्स्ट है ही टर्वाइन मतलब क्या है जैसे टर्वाइन क्या होता है एक ऐसा मेसीन होता है या फिर हम बोल सकते हैं इंजीन होता है वो क्या करता है वो एक वील से अपना पावर रिस्टीब करता है और किसके वज़े से अगर वहाँ पर वाटर गिरेगा या फिर हम लोग उसको यार देंगे या फिर हम लोग उसे ग्यास देंगे तो वो घुरेगा और वो बाद में क्या कर सकता है हमको electricity या फिर और दूसरे काम में वो लग सकता है तो electricity use करने के लिए electricity पैदा करने के लिए generate करने के लिए यह turbine का use कर दिया जाता है और भी बहुत कुछ काम में आते हैं और यहाँ पर और एक वाड है जो कि breakthrough का मतलब है an important discovery or development तो यहाँ पर जैसे यहाँ बोला गए a breakthrough in deep sea wind turbine यानि एक important discovery है कहाँ पर deep sea wind turbine जो समंदर के अंदर जो बहुत गहराई है उसके अंदर जो wind turbine है उसके manufacturing में एक एक सफलता हासिल किया है एक और चायना ओके तो आभी हम लोग जाने गए वाल का पहला आफसर विंटर माइन कहाँ क्या गया है चायना के इस्ट फुजियान आफस्योर में और यह कितना capacity वो मतलब अपरेजट करेगा यह 16 MW 16 MW 16 MW यह क्या करेगा अपना generate capacity जेनरेट करेगा उसका इतना capacity है मतलब उतना power वो जेनरेट करेगा 16 MW का और यह हम लोग थोड़ा सा क्या जान ले उसका छोड़ा हम लोग थोड़ा यह वाड़ बगर जान ले तो नेक्स हम लोग जाते हैं ISSF Junior World Cup Championship में तो ISSF Junior World Cup Championship है 2023 का तो इसमें जो की चाइना है वो चाइना अभी क्या किया है मेडल टेली में टॉप पोजिशन में हो गया है तो चाइना ISSF Junior World Championship 2023 जो की हो रहा था कहां पे जो चाइना ने टॉप पोजिशन मेडल टेली में लाग लिया है और उसके बाद हमारे इंडिया है तो ISSF क्या है ISSF का फूल फर्म है International Shooting Sports Federation और ये एक क्या है Junior World Cup Championship है जो की क्या करता है जो की Under 21 A's के टाइगोरी में ये Shooting मतलब Championship होता है और इंडिया इसमें 2nd position में है और चाइना टॉप पोजिशन में है जिससे यहाँ पर बताएगा है Chinese Athlete Impress and International Shooting Sports Federation Junior World Championship in Changwon Winning 12th of the available 48 gold medal मतलब यहाँ पर जो 48 gold medal मतलब गोल्ड मेडाल पाई ब्रोटल था उनमें से चाइना 12 ला लिया है किसमें ये ISS सब Junior World Championship में और इंडिया इसमें क्या क्या है इंडिया चैलेंजर इंडिया विट 6 इंडिया 6 gold medal पाया है लेकिन वहाँ चाइना यहाँ पर 12 gold medal पाया है और आउट ओफ 48 ओकी तो यह हम लोग जान लिए कहां कहां हो रहा था? चैंग वन सुटिंग रेंज रेंज और पर इंडियाजर जुलाई 14 से जुलाई 24 में हो रहा था और यह क्या है? International Shooting Sports Federation और ये Junior World Championship है जो की Under 21 केटेगरी में होता है ओके फ्रेंड्स इसलिए चाइना भी न्यूज में था तो नेक्स देखते हैं हम लोग ये और एक न्यूज के बारे में जिसमें चाइना न्यूज में था तो ये न्यूज है पैंगॉंग सेंग के बारे में तो पैंगॉंग सेंग काँ है पैंगॉंग सेंग क्या है रिस्टेंटली जो चाइना का जो उनका जो क्या है पीपल्स बैंक अब चाइना पीबी ओसी पीपल्स बैंक अब चाइना का रिस्टेंटली उनको गवर्नर के रूप में appointment किया गया है कि उनको Pan Gong Sing तो Pan Gong Sing क्या किया है क्या किया है उनको मतलब उनको जो चायना है उनको Pan Gong Sing को People's Republic of China Bank के उनका governor बना दे है यानि उनका जो state bank है वहाँ का यानि People's Bank of China है वहाँ का उनको governor बनाया दिया गया एक प्रॉट्ट्पेंट कर दिया है कौन है वो पैंग गॉंग सिंग और यहां पर यह तो हो गया और रिश्ट्लिब और एक निउस में था चायना रिशन्स क्या हुआ चाइना एंड् depression के चाइना और रुसिया इसलिए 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 इ इसमें coordinate कर रहे थे और operational coordinated, मतलब coordinated involving नावाल operation by चायना, इरान और रुसिया, इसमें coordinate कर रहे थे तीनों कंट्री, चायना, इरान और रुसिया, जैसे यहाँ पर हम लोग देखते हैं और एक वार यहाँ पर नावाल है, तो जैसे नावाल का मतलब होए, connected with the navy, जो नेवी से संब लगा हो, लगा हो, तो उसका में बूल सकते हैं नावाल, तो पैंगॉंग सेंग कौन है, पैंगॉंग सेंग, गवर्नर है, किनका, जो चायना का, पेपल्स बैंक अप चायना है, उनका बैंक का गवर्नर बन गया है, पैंगॉंग सेंग, ओके, आगे बढ़ते हैं, next, cyber space regulator, यह क्या है, cyber space regulator, जैसे आजकल क्या हो रहा है, बच्चे लोग बहुत क्या कर रहे हैं, मतलब smartphone का use कर रहे हैं, और उसमें unlimited use कर रहे हैं, यानि बहुत उनका, मतलब health issue बहुत हो रहा है, technological issue, इसके बज़े से cyber space regulator नाम करें, चायना का एक cyber space regulator है, वो क्या बोला है, रिसेंटली जो children under age of 18, जो बच्चे 18 साल के नीचे हैं, उनका जो use है, यानि smartphone का use है, maximum two hours a day, मतलब एक दिन में वो लोग दो घंटा ज्यादा से ज्यादा यूज कर सकते हैं, ऐसे एक rules बना दिया है, कौन? चायना का cyber space regulator, sending share in companies stumbling, तो जो issue हो रहा था, वो issue के चलते, जो under 18 है, यानि 18 साल उमर के नीचे है, उनको बच्चे को क्या किया गया है, वो लोग smartphone का uses क्या करेंगे, limited कर देंगे, और उनको क्या कर देंगे, बस maximum 2 घंटा, एक दिन में बस 2 घंटा ही use कर सकते हैं, जैसे यहा पर सुब है, और एक गंदा साब, इनके बीच में बोला है, internet on mobile device from, मतलब इनके बीच में कभे भी बोलो क्या कर सकते हैं, use कर सकते हैं, बस 2 घंटे, ओके, uses, और यहाँ पर जो है, cyber space administration of China, यह क्या गया है, यानि चायना का क्या है, एक cyber space regulator है, ओके, तो आगे बढ़ते हैं, आपको छोटा से वीडियो अच्छा लगा होगा, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और भी बहुत कुछ एड करेंगे, और चायना के बारे में, और बहुत कुछ भी मतलब जानेंगे, और ऐसे ही अलग-अलग topic पर मैं छोटा छोटा वीडियो लेके आओंगा, जैसे चायना आइज नियोज और अलग-अलग country नियोज या फिर personality नियोज और कुछ-कुछ भी ऐसे एड करते लगा, इसमें क्या हो रहा है, मैं भी पढ़ रहा हूं और आपको भी थोड़ा सा मतलब बता रहा हूं, तो मतलब सोच रहा हूं कि आपका भी कुछ benefit हो जाए, तो अभी के ल